मैं हुआ यिश्मा और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट विनोत खना इन दिनों अस्पिताल में भरती हैं पूरा बॉलिवुट उनके जल्द ठीक होने की दुआ मांग रहा है वहीं लता मंगेश कर और आशा पारिक ने भी विनोत खना की तबियत को लेकर दुख जताया है आशा पारिक ने विनोत खना के साथ आन मिलो सजना, मेरा गाउं, मेरा देश और मैं तुलसी तेरे आंगन की में काम किया है एक बाचीत के दुरान आशा पारिक ने कहा विनोध खना की हालत के बारे में सुनकर बहुत दुख हुआ मैं दुआ करती हूँ कि वो जल्द ठीक हो जाएं वो अपने समय के सबसे हैंसम हीरो में से एक हैं आशा ने बताया कि हाली में वो एक फंक्शन में विनोध से मिली थी वही लदा मंगेशकर ने शनिवार को विनोध खना की सेहत को लेकर ट्वीट किया उन्होंने लिखा मेरी दुआ है कि विनोध खना जल्द से जल्द ठीक हो जाएं वो फिल्म इंडस्ट्री के बहतरीन आर्टिस्ट में से एक हैं आपको बता दे कि विनोध खना को डिहाइड्रेशन हुआ है यह जानकारी उनके बेटे राहुल खना ने दी थी हाली में जब एक online entertainment portal ने विनोध खना के बड़े बेटे अक्षे खना को संपग किया तो अक्षे ने message करके बताया कि उनकी हालत में तेजी से सुधार हुआ है फिलाल इस वीडियो में इतना ही टेलेविजन और बॉलिवुट की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रही है फिल्मी बीट